बढ़वानी जिले के अंजर थाने में जीजा साली प्रेम प्रसंग के चलते यूअक का गला रेद दिया। जीजा मुकेश साधी सुधा साली को लेकर भागा था। अंजड थाने में बाच्चित के दोरान ससुराल पक्ष ने मुकेश पर हमला कर दिया, जिसे अंजड अस्पताल से प्रात्मिक उप्चार के बाद बढ़वानी रेफर किया गया। परीजनों ने धार-दार हतियार से गले पर हमला कर दिया। गायल युवक थाने में भागते हुए आया, जिससे पूरे थाने में चारो होर खुन फेल गया। वह अफरा तफ्री का माहुल बन गया। गायल मुकेश को ततकाल सास के अस्पताल ले जाया गया, जिसे प्रात्मि कुपचार कर बढ़वानी रेफर कर दिया गया है। मुकेश के परीजनों ने बताया कि हमला करने वालों में दिव्या का पिता भारत, भाई स्रवन, लखन विशाल वचचेरभाई अनवर वद दिव्या का पती शामिल था। बढ़वानी से अतुल कुमावत की रिपोर्ट है। तो बात करने के लिए उनको ले गए तो बाहरत और सरवान और क्या नाम से वह तुम्हार अनौर और यह समय चाहकू से मानने लगते हैं कि अभी सावी कुन्सुदा दिव्या पती अरुन सुलंकी है जो ग्यारा तारिक को अपने जीजा हमुकेश के साथ भाग देए थी हमारे हां गुंसुदी की दर्ज है तो उसके आज थाने पर अपस्टित होगी दस्तियावी की जा रहे थी तो उसी दोरान उनके दिव्या के जो भाई है or उनके पार अपसुदी कर रहे थी वर दुबया को घर ली अले बा carriage कि कर रहे हैं और पर किंट कर रहे हैं वर्चीट में डिव्या कुछा दोदिया के भाई है स्रवन अधके अई न सबाका एंको ने उसके कंटड़ें है कि arthritis कर थाने के ड़ेट के पास में तो अब इस्तित नॉर्मल बतारे डोक्तर साथ शर बताया रहा है कि हमला करने वाले पांच से छोग थे हैं अभी तो उनकी परिजया नाम बताई है दो तीन चार लोगों का नाम बताया उन्हों है अभी रिकोर्ट अभी इनकी परिजया में लिखाया नहीं है फोड़े बाद रि अभी करें अभी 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 इन्दोर मढवानी रेफर किया जाए बढवानी जाए जाए बढवानी जाए जाए